यूसीसी यानी समान नागरिक संहिता पर रास्ता अभी काफी लंबा है। पूरे देश में सब पर एक जैसा कानून लागू होने के लिए कई औपचारिकताएं पूरी करनी होंगी। सबकी नजरें उत्तराखंड पर टिकी हैं, जहां से संभवतः पूरे देश में इस कानून को लागू होने का रास्ता शुरू होगा। आज कानून मंत्री से जब समान नागरिक संहिता के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि विधि आयोग इस मामले को देख रहा है और 14 जुलाई तक उसने लोगों से सुझाव मांगे हैं। लेकिन एनडीटीवी को जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक विधि आयोग और उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता के लिए बनी समिति आपसी तालमेल से काम कर रहे हैं। आज Hot Topic में आपको बताएंगे कि समान नागरिक संहिता को लेकर पर्दे के पीछे क्या हो रहा है और यह कानून किस तरह से बन सकता है। कई सारी पेचीदगियां हैं, लेकिन जिस तरह से भोपाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने समान नागरिक संहिता के पक्ष में खुलकर बोला, उसके बाद यह तय है कि मोदी सरकार अब तेजी के साथ इस पर आगे बढ़ेगी। लेकिन विशेषज्ञों के अनुसार तय प्रक्रिया पूरी करने में भी काफी वक्त लग जाएगा। कुछ जानकारी आपको देना चाहेंगे। उत्तराखंड की अगर बात करें तो वहां पर समान नागरिक संहिता के लिए ड्राफ्ट कानून बनाने की जो समिति है, कल दिल्ली में वो एक महत्वपूर्ण प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही है। आपको बता दें कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जो हैं वो ये कह चुके हैं कि समिति जल्दी ही अपनी रिपोर्ट देने वाली है। 30 तारीख का उन्होंने जिक्र किया था। वैसे अभी सूत्र बता रहे हैं कि समिति की रिपोर्ट में अभी कुछ समय और लग सकता है, लेकिन 14 जुलाई से पहले ये आ सकती है। गौरतलब है कि विधि आयोग ने भी 14 जुलाई तक समान नागरिक संहिता पर देशवासियों से सुझाव मांगे हैं और कल जो जानकारी मिली थी उसके मुताबिक साढ़े आठ लाख सुझाव विधि आयोग के पास पहुंच चुके हैं। और विधि आयोग के सदस्यों की 2 जून को यानी इसी महीने की 2 तारीख को उत्तराखंड की जो समिति है उसके सदस्यों से मुलाकात भी हुई थी। उसी के बाद विधि आयोग ने 14 जून को समान नागरिक संहिता पर देश भर से सुझाव मांगे हैं। ये एक महीने तक के लिए जारी रहेगा, यानी 14 जुलाई तक। उत्तराखंड समिति जो है वो ड्राफ्ट कानून बना रही है, जबकि विधि आयोग अपनी रिपोर्ट में सिफारिशें करता है। उत्तराखंड की जो समिति है वो पिछले एक साल से इस ड्राफ्ट कानून पर काम कर रही है। इसे अब तक राज्य के लोगों से 2.5 लाख सुझाव मिले हैं। ये केवल उत्तराखंड के लोगों के सुझाव है जो 2.5 लाख सुझाव मिले हैं। उत्तराखंड समिति की रिपोर्ट आने के बाद राज्य की कैबिनेट के सामने उसे रखा जाएगा, क्योंकि वो एक तरह का ड्राफ्ट लॉ होगा, कानून होगा, और राज्य की कैबिनेट उसे मंजूरी देगी। फिर इसे उत्तराखंड विधानसभा के मानसून सत्र में रखा जा सकता है। ये बड़ी खबर है कि अगले महीने जो उत्तराखंड विधानसभा का मानसून सत्र है उसमें ये जो ड्राफ्ट कानून समिति की ओर से बनाया जा रहा है इसको रखा जा सकता है विधानसभा में, विधानसभा के पटल पर, और फिर विधानसभा से पारित होने के बाद ये कानून बन जाएगा उत्तराखंड के लिए। तो ये उत्तराखंड सबसे बड़ी पहल इस समान नागरिक संहिता पर करने जा रहा है। इसके बाद जो जानकारी मिली कि इसी कानून का केंद्र सरकार भी अध्ययन कर रही है। तो यह भी एक महत्वपूर्ण बात है कि जो मॉडल लॉ है उत्तराखंड का, उसका अध्ययन केंद्र सरकार भी कर रही है और विधि आयोग की जो सिफारिशें होंगी और उत्तराखंड का जो कानून होगा, इसके आधार पर केंद्र सरकार अपना विधायक, विधेयक बना सकती है। उस विधेयक को कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद फिर संसद में रखा जाएगा और संभवतः ये शीतकालीन सत्र में संसद में रखा जाए, क्योंकि मानसून सत्र में इसकी संभावना बहुत ही कम है। संसद में रखने के बाद यह सरकार पर निर्भर करेगा कि वो अगर विपक्ष जोर देता है तो इसे स्टैंडिंग कमेटी में भेजे या फिर ना भी भेजे, क्योंकि ये तर्क दिया गया कि जब अनुच्छेद 370 के खात्मे की बात आई थी तो उसके विधेयक को स्टैंडिंग कमेटी में नहीं भेजा गया था, पहले राज्यसभा में रखा गया था, वहां से पारित होने के बाद लोकसभा में उसको पारित करवाया गया था। इसी तरह इसको भी संसद के दोनों सदनों से मंजूरी मिलने के बाद यह कानून बन जाएगा। लेकिन इस बीच जो कुछ अन्य BJP शासित राज्य है वो उत्तराखंड के कानून के आधार पर अपने यहाँ कानून बना सकते हैं। आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश में, गुजरात में और असम में भी इसी तरह की समितियां बनाने का फैसला हुआ है। तो जो उत्तराखंड का कानून है, क्या बाद में चलकर मध्य प्रदेश, असम और गुजरात भी अपने यहाँ लागू कर सकते हैं, ये भी एक बड़ी बात इसको लेकर कही जा रही है। लेकिन जो प्रक्रिया हमने पूरी बताई है, इसको लेकर केंद्र सरकार क्या कह रही है, आज जब केंद्रीय कानून मंत्री से इस पर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि विधि आयोग इस पर अपना काम कर रहा है।
कि लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने इसको पब्लिक डोमेन में डाला। तेरह जुलाई लास्ट डेट है, तब तक तो इंतजार करो।
वहीं केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि सभी भारतीयों के लिए एक कानून होगा। जिस तरह तीन तलाक खत्म किया, 370 रद्द किया, वैसे ही समान नागरिक संहिता भी लागू की जाएगी। उन्होंने कहा कि PM Modi असंभव को भी संभव कर देते हैं।
देखिए, हमारे देश में हर व्यक्ति 140 करोड़ जनता में एक समान है और अगर एक समान है तो एक नीति होनी चाहिए सभी के लिए। और ये तो संकल्प भारतीय जनता पार्टी की रही है और ये संकल्प संविधान में भी है। तो आज जो 70 साल में नहीं हो पाया, तीन तलाक को हटाने का, कश्मीर में 370 को रद्द करने का और पूरे देश में एक समान नीति Uniform Civil Code स्थापित करने का, जो असंभव कार्य था वो प्रधानमंत्री जी ने पूर्व में भी संभव करवाया है और यूसीसी भी हम लोग संभव करवाएंगे।